Hello dear students, welcome back to organised knowledge channel. और आज की जो वीडियो है प्यारे बच्चों, उसमें हम डिस्कस करेंगे activity sheet no 3। और ये जो एक्टिविटी शीट है ये सिक्स टू एट्थ क्लास के बच्चों को करनी है, ठीक है। छठी, सातवीं, आठवीं तीनों क्लास के बच्चों को ये वर्कशीट करनी है। और ये वर्क, जो एक्टिविटी शीट है ये आपको अपनी english की कॉपी में करनी है, ठीक है बच्चों। आपको किस कॉपी में करनी है? english की कॉपी में। और ये आपके लिए नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी 2022 के लिए शेड्यूल की गई है। सो एक्टिविटी शीट शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की, अ, नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। देखिए क्या दिया गया है, इट्स रीडिंग टाइम। तो पहले हम इसको रीड करेंगे। Hello children, reading stories can be lot of fun. जब हम स्टोरीज़ को रीड करते हैं तो वो एक बहुत ही, आप कह सकते हो, बच्चों को अच्छा लगता है, आपको भी अच्छा लगता होगा जब हम, अ, जो स्टोरीज़ हैं उनको पढ़ते हैं। Here is a story about a boy just your age. यहाँ पर एक स्टोरी दी गई है, ठीक है, एक लड़के की जो जिसकी एज जो है वो कितनी है, आपके जितनी होगी, ठीक है। Do you want to know him, क्या आप उसको जानना चाहते हैं? रीड ऑन, तो आप उसके बारे में पढ़िए। तो ये एक स्टोरी दी गई है जो आपको पढ़नी है। और उस बॉय का क्या नाम है जो आपकी एज का है? Mukul. Mukul was a young boy. Mukul जो है वो कौन था? एक यंग बॉय था। He studied in class 6, वो class 6 में पढ़ता था। He always helped his friends in time of need. जब भी उसके फ्रेंड्स को उसकी ज़रूरत होती तो वो उनकी हेल्प करता था। Mukul took care of animals and birds around him. Mukul जो है, जो एनिमल्स थे उनकी केयर करता था, जो बर्ड्स हैं, जो चारों तरफ बर्ड्स थे उनकी केयर करता था। ही फैड देम, वो उनको खिलाता था। एंड नेवर टीज देम, और उनको कभी भी परेशान नहीं करता था। टीज का मतलब क्या होता है? उनको जो है, अ, परेशान करना, तो परेशान नहीं करता था। Mukul was polite to elders. Mukul जो है वो जो बड़े थे उनसे बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से बोलता था। पोलाइट, अ, का मतलब यहाँ पे क्या है बच्चों? अच्छे मैनर्स के साथ, ठीक है, अ, बड़े प्यार से जो है वो अपने बड़ों से बात करता था। He helped them with small jobs. वो जो है छोटे-छोटे काम करके दूसरों की क्या करता था? हेल्प करता था। He took care of his neighbour's cat when she was away. अगर उसके जो नेबर हैं, पड़ोसी हैं, उनकी कैट अगर दूर चली जाती, ठीक है, तो वो जो है क्या करता था, उसकी केयर करता था। Now this cat also loved him. अब वो कैट भी जो है उसको क्या करती थी, बहुत प्यार करती थी। Mukul had friends in the neighbourhood. Mukul के पड़ोस में क्या थे बच्चों, बहुत सारे उसके जो है फ्रेंड्स थे।
After play Mukul gave them water to drink as they were thirsty. खेल के बाद मुकुल जो है उनको क्या देता था, पानी पिलाता था जब वे प्यासे होते थे। Mukul helped his mother to clean up the house. Mukul अपनी मदर की घर को साफ कर रखने में मदद करता था। He said prayers before eating, और वो खाना खाने से पहले हमेशा प्रेयर करता था, ठीक है, भगवान का नाम लेता था। तो ये सारी बातें हमने मुकुल के बारे में पढ़ी। अब अगर आप जो है इस पूरी जो आपने पढ़ा है कंप्लीट, अगर आप इसको एक मिनट के लिए सोचो, ठीक है, तो आपको क्या लगेगा कि जो मुकुल है उसके अंदर सारे गुड मैनर्स हैं, है ना। तो सारे गुड मैनर्स हैं और जिस बच्चे में गुड मैनर्स होते हैं उसको जो है सभी प्यार करते हैं, सभी को वो अच्छा लगता है। अब इसी पॉइंट पे जो है बेस्ड यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके आंसर आपको अपनी कॉपी में करने हैं। Now you know a lot about Mukul. अब आप बहुत जो है कुछ मुकुल के बारे में जानते हो। Do you like him? अब आपको बताना है डू यू लाइक हिम, क्या आप उसको पसंद करते हो? तो आप क्या लिखोगे, यस आई लाइक हिम, क्योंकि वो सा, वो सारे अच्छे काम करता है, ठीक है, सारे जो अच्छे मैनर्स होते हैं वो उसके अंदर हैं, तो हम जो है उसे पसंद ज़रूर करेंगे। तो आप लिख देंगे yes I like him. Do you think everybody likes him? तो क्या लगता है आपको कि सभी को जो है मुकुल अच्छा लगता होगा? तो yes I think everyone likes him. तो हमें जो है क्या लगता है कि सभी को वह है अच्छा लगता है। अब आपसे पूछा गया है वाई, क्यों? सो, क्यों अच्छा लगता है? Mukul has good manners. Mukul जो है वो उस जो है उसके क्या है, उसमें सारे गुड मैनर्स हैं। ही पोलाइट टू एल्डर्स, वो पोलाइट है एल्डर्स के प्रति। ही केयर्स ऑफ एवरीवन, सबकी वो केयर करता है। He is helpful for all, वो सभी के लिए हेल्पफुल है, इसीलिए वो सबको अच्छा लगता है। So Mukul has good manners. Good manners are free, they make you popular, practice them. तो गुड मैनर्स जो हैं, मुकुल के पास क्या है, गुड मैनर्स हैं, एंड गुड मैनर्स जो है वो फ्री होते हैं, उनके लिए हमें कोई पैसे नहीं चुकाने पड़ते। दे मेक यू पॉपुलर, अगर आपके अंदर गुड मैनर्स होते हैं तो वो आपको पॉपुलर बनाते हैं, सभी का आप, सभी आपसे प्यार करते हैं अगर आपके अंदर गुड मैनर्स होते हैं। सो, हमें क्या करना चाहिए, उनकी प्रैक्टिस करनी चाहिए, ठीक है। अपने अंदर गुड मैनर्स को इनकलकेट करने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्या करनी चाहिए स्टूडेंट्स, प्रैक्टिस करनी चाहिए, ठीक है। तो ये थी आपकी आज की एक्टिविटी शीट और आई होप सभी बच्चों को ये क्लियर है कि गुड मैनर्स क्या होते हैं और किस तरह से अगर हमारे अंदर गुड मैनर्स होते हैं तो सभी हमें प्यार करते हैं। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So thanks for watching students, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वर्कशीट के साथ। Take care, have a nice day.